नमस्कार, मैं नाजमिन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। लोकसभा चुनाव के तीसरे चरण की मतदान की प्रक्रिया सुबह से ही शुरू हो चुकी है। ऐसे में 11 राज्य हैं और 93 लोकसभा सीट मौजूद है जहां पर वोट डाले जा रहे हैं। लेकिन अगर हम सिर्फ उत्तर प्रदेश की बात करें तो उत्तर प्रदेश की 80 लोकसभा सीटों में से 10 लोकसभा सीटों पर तीसरे चरण में मतदान किए जा रहे हैं। लेकिन 10 लोकसभा सीटों में से मैनपुरी लोकसभा सीट एक ऐसी चर्चित सीट बन चुकी है जहां पर त्रिकोणीय मुकाबला तो देखने को मिल रहा है, लेकिन वोटिंग के बीच समाजवादी पार्टी कई बड़े गंभीर आरोप लगाती हुई भी नजर आ रही है। समाजवादी पार्टी का जो गढ़ मैनपुरी कहा जाता है, इसमें पहली बार डिंपल यादव लोकसभा का चुनाव लड़ती हुई नजर आ रही है। मुलायम सिंह यादव के निधन के बाद उपचुनाव डिंपल यादव ने लड़ा, चुनाव बहुमत के साथ जीता भी, लेकिन लोकसभा का चुनाव अपने दम पर इस बार डिंपल यादव लड़ती हुई नजर आ रही है। वहीं डिंपल यादव के खिलाफ भारतीय जनता पार्टी के जयवीर सिंह को उतारा गया है, तो वहीं बसपा ने यहां पर शिव प्रसाद यादव को मैदान में उतारा है। लेकिन क्या ये चुनौतियां डिंपल यादव को दे पाएंगे? क्या जो समाजवादी पार्टी तमाम आरोप लगाती हुई नजर आ रही है, क्या इन आरोपों के बीच में भारतीय जनता पार्टी क्या डरी हुई नजर आ रही है? क्या समाजवादी पार्टी का जीतना इस सीट पर तय माना जा रहा है, इसलिए भारतीय जनता पार्टी द्वारा यहाँ पर गड़बड़ियां की जा रही हैं, लोगों को धमकाया जा रहा है, यहाँ तक कि ईवीएम खराब भी हो जाती हैं। जो आरोप समाजवादी पार्टी की तरफ से लगाए जा रहे हैं, क्या वाकई सच होते हुए नजर आते हैं? इससे जुड़े हुए तमाम सवाल बनते हैं। न्यूज रूम में मौजूद हैं अमन सर, मेरे साथ मौजूद हैं। अ, अमन सर, जैसे कि तीसरे चरण का मतदान है, मैनपुरी को ज्यादा फोकस किया जा रहा है, बार-बार ये कहा जा रहा है कि मैनपुरी में ही ईवीएम खराब होता हुआ नजर आया। समाजवादी पार्टी की तरफ से ये भी आरोप लगाए गए कि यहाँ पर कई नेताओं को गिरफ्तार किया गया था चुनाव से पहले, यानी कि वोटिंग से पहले, जो अभी तक छोड़े नहीं गए हैं। अगर उनके समर्थन में कुछ लोग आते हैं, थाने जाते हैं, तो उन्हें भी वहां पर बंद कर दिया जाता है, ये भी आरोप लगाया गया। ईवीएम एक मुद्दा बनाया गया और इसी के साथ साथ ये भी कहा जा रहा है कि पुलिस प्रशासन भी अपना रोब यहाँ पर झाड़ती हुई नजर आ रही है। तो क्या कहेंगे कि मैनपुरी में भारतीय जनता पार्टी क्या डरी हुई जैसा समाजवादी पार्टी का कहना है?
देखिए, मैनपुरी एक ऐसी सीट है जहां पर बीजेपी बहुत कोशिश करती है हर बार चुनाव जीतने की, तमाम तरह के कह सकते हैं तिकड़म वहाँ बढ़ाती हुई नजर आती है, चाहे जातिगत समीकरण की बात करें या तमाम दूसरे समीकरणों की बात करें, बीजेपी हर बार लेकिन फेल होती हुई नजर आती है। मैनपुरी सीट में इस दफ़ा जिस तरह देखा जा रहा है कि नेताजी नहीं है, तो यहाँ पर पहली बार ऐसा हो रहा है जब फुल फ्लेज इलेक्शन में नेताजी नहीं है, क्योंकि 2022 में जब उनकी डेथ होती है उसके बाद यहाँ से डिंपल यादव चुनाव में उतरती है उपचुनाव में, और यहाँ पर बड़े कह सकते हैं अंतर चुनाव जीती हुई दिखाई पड़ती है, तीन लाख के आसपास ये अंतर था। तो आप समझ सकते हैं कि किस तरह की वहाँ पर, अ, जो सपा की ताकत है वो यहाँ दिखाई पड़ती है। लेकिन 2024 में, अ, बीजेपी की तरफ से कई बार ये बयानबाजी कही गई, कई बार ये बातें कही गई, आपने देखा केशव प्रसाद मौर्य ने तमाम तरह की बयानबाजी की, लेकिन उसका कोई बहुत असर पड़ नहीं रहा है, क्योंकि आप देख रहे हैं कि, अ, मैनपुरी में जो है डिंपल यादव के प्रति जो लोगों का प्यार है और जिस तरह से एक इमोशनल कहीं ना कहीं इम्पैक्ट भी नज़र आता है कि नेताजी की सीट है, लोग कहीं ना कहीं जुड़ना चाहते हैं और हमेशा जो प्यार उन्होंने मुलायम सिंह यादव को दिया है वही उनके परिवार के बाकी लोगों को भी देते चले आ रहे हैं। तो उसी कड़ी में डिंपल यादव यहाँ से एक बार फिर चुनाव जीतने की भरसक कोशिश कर रही हैं, लेकिन ऐसा लग रहा है कि बीजेपी शायद कहीं ना कहीं सीट पर चुनाव जीतने जो लड़ने से पहले ही हार मानकर बैठी, क्योंकि मैनपुरी में पीएम मोदी नहीं जाते हैं, अमित शाह नहीं जाते हैं, या जाते भी हैं तो कोई बहुत कह सकते हैं उनका असर नज़र नहीं आता। तो ये तमाम जो सवाल है बीजेपी के लिए कहीं ना कहीं परेशानी का सबब बने हुए हैं कि तमाम सीटों पर तो उनका इम्पैक्ट है, लेकिन मैनपुरी सीट ऐसी है जहां पर अभी तक भी उनका प्रभाव नज़र नहीं आ रहा। इसीलिए जो देखा जा रहा है, जो समाजवादी पार्टी आरोप लगाती है कि वोटिंग धीमे कराई जा रही है, कुछ विशेष वर्ग जो हैं, समुदाय जो हैं, उनको वोट करने से रोका जाता है, कहीं ईवीएम खराब हो जाती है, कहीं जो पुलिस है वो अपनी मनमानी करते हुए नजर आती है। तो ऐसे तमाम सारे कह सकते हैं आरोप हैं जो सपा की तरफ से लगते हुए नजर आते हैं। और इसमें जो आरोप ये भी लगते हैं कि बीजेपी अगर चुनाव नहीं जीत रही तो कहीं ना कहीं वो परेशान करने का काम सपा या उनके जो कार्यकर्ता उनको करती हुई नजर आ रही है।
सर, जो आरोप लगाया जा रहा है कि जो वोटर्स हैं उनको धमकाया जा रहा है, आखिरकार इसमें जो हाथ बताया जा रहा है पुलिस प्रशासन का ही बताया जा रहा है। तो जहां सुरक्षा के लिहाजे से देखा जाए तो निष्पक्ष रूप से चुनाव होने चाहिए, यहाँ पर सुरक्षा के इंतजाम होने चाहिए, यहाँ पर देखना चाहिए कि निष्पक्ष रूप से वोट डाले जा रहे हैं कि नहीं। वहीं दूसरी तरफ पुलिस प्रशासन का ऐसा रवैया देखने को मिलेगा तो क्या कानून व्यवस्था पर सवाल नहीं खड़े किए जाएंगे?
देखिए, जाहिर बात है, क्योंकि इससे पहले भी हमने देखा कि जब लोगों को बिला वजह परेशान किया जा रहा है, क्योंकि देखिए ये गर्मी का समय है, धूप का समय है, अगर आप बहुत ज़्यादा समय एक एक जो मतदाता है उसकी चेकिंग में लेंगे या उस तरह से प्रोसेस में लेंगे तो जाहिर बात है कि बाकी लोग कहीं ना कहीं इससे परेशान ज़रूर होंगे। आप देखिए कि इतनी गर्मी के बावजूद भी अगर लोग घरों से बाहर निकल कर मतदान के लिए जा रहे हैं तो प्रोसेस को आसान बनाना चाहिए। और जिस तरह से अगर आ, कह सकते हैं कि सुरक्षा एजेंसियाँ जो हैं या जितने भी लोग ये काम कर रहे हैं, अगर यही परेशानी का कारण बन जाएंगे तो बिल्कुल ये बात सही है कि निष्पक्ष जो चुनाव होने की उम्मीद की जा रही है उसमें कहीं ना कहीं खलल पड़ती हुई नजर आएगी। और लोग यही शिकायत कर रहे हैं कि उनके साथ में जिस तरह से जो बर्ताव किया जा रहा है वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। और यहाँ पर जो पुलिसकर्मी हैं या सुरक्षा के या बाकी जो अधिकारी हैं वो भी कहीं ना कहीं उनके साथ में सौतेला व्यवहार करते हुए नजर आ रहे हैं। इसीलिए कई मतदान केंद्रों से खबर है कि वहाँ पर जो वोटिंग है या तो सुचारू रूप से चल नहीं रही है, चल रही तो बहुत धीमे प्रोसेस है। और वहीं वोट बैंक की जो हम बात करते हैं, जो मत प्रतिशत की बात करते हैं कि वो बढ़ना चाहिए, वो मत प्रतिशत कहीं ना कहीं उसी लेवल पे नज़र आता है। कारण यही है कि बहुत ज़्यादा जो कह सकते हैं कि लोगों की चेकिंग करने का प्रोसेस हो या तमाम तरह की और जो प्रोसेस में समय कह सकते हैं कि लगाया जाता है, उससे जो मत प्रतिशत है वो कम होता हुआ नज़र आता है। तो हो सकता है कि इसी तरह की चीज़ें की जा रही हो ताकि बीजेपी को कहीं ना कहीं इससे फ़ायदा मिले। ये आरोप जो है वो सपा लगातार लगाती रही है।
समाजवादी पार्टी आरोप लगा रही है, कई और राज्यों में भी चुनाव है, लेकिन उत्तर प्रदेश की ही तस्वीरें सामने आ रही हैं जहां लगातार ये खबरें निकलती हुई दिखाई दे रही है कि समाजवादी पार्टी ही आरोप लगाती हुई नजर आ रही है। यहाँ तो बसपा भी मौजूद है, लेकिन बसपा की तरफ से आरोप नहीं लगाया जा रहा, बल्कि समाजवादी पार्टी मुखरता के साथ सिर्फ और सिर्फ भारतीय जनता पार्टी को घेरने का काम करे। शालिनी मेरे साथ मौजूद है।
शालिनी, जैसे कि देखा जाए समाजवादी पार्टी आरोप लगा रही है, वहीं मैनपुरी से भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी जयवीर ये कह रहे हैं ये तमाम अफवाहें हैं, इन पर ध्यान ना दें, ये सिर्फ जानबूझकर आपको गुमराह करने की कोशिश समाजवादी पार्टी कर रही है। जयवीर सिंह का ऐसा कहना क्या दर्शाता है कि क्या वो दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि जनता वोट डाले और इन तमाम मुद्दों पर ध्यान ना दे जो समाजवादी पार्टी उठाने की कोशिश कर रही है?
देखिए नाज़मीन, जिस प्रकार से समाजवादी पार्टी लगातार ईवीएम मशीन को लेकर सवाल खड़े करती रही है और ज़ाहिर सी बात है कि ये जो सवाल उनकी तरफ से किए जा रहे हैं ये आम जनता के भी सवाल है कि हर चुनाव में ईवीएम मशीन क्यों खराब हो जाती है। अगर हर चुनाव में ईवीएम मशीन खराब हो रही है तो चुनाव आयोग इस पर संज्ञान क्यों नहीं ले रहा है। पहले और दूसरे चरण में अगर देखा जाए तो ईवीएम मशीन कई जगहों पर खराब हुई थी। अब जब पहले और दूसरे चरण में ये हालात हो चुके हैं, इस तरीके की जो सिचुएशंस हैं वो आ चुकी हैं, उसके बावजूद भी अगर चुनाव आयोग संज्ञान नहीं ले रहा है और ईवीएम मशीन पर ध्यान नहीं दे रहा है तो आम सी बात है कि हर कोई ये सवाल उठाएगा और कहीं ना कहीं ये सोचने पर भी मजबूर हो जाएगा कि क्या सच में आखिरकार चुनाव आयोग की ओर से, बीजेपी की ओर से ये सारी चीजें करवाई जा रही हैं। और जिस प्रकार से जयवीर सिंह ठाकुर की बात करें तो वो इस तरीके का अगर बयान देते हैं तो कहीं ना कहीं उनका ये मानना है कि वो कहीं ना कहीं जो मतदाता हैं, जो उम्मीदवार, जो मतदाता हैं, जो लोग हैं, वो उनका ध्यान अलग और दूसरी तरफ करना चाह रहे हैं, बांटना चाह रहे हैं। लेकिन जयवीर सिंह ठाकुर को भी ये चीज़ साफ दिखनी चाहिए कि ईवीएम मशीन लगातार खराब हो रही है। सिर्फ समाजवादी पार्टी को ही नहीं, सभी को इस पर सवाल खड़े करने चाहिए।
एक और, एक और सवाल रहेगा, जैसे कि बहिष्कार किया जा रहा है तो 2019 के मतदान को देखते हुए पांच साल बाद अब जनता सीधे तौर पर बहिष्कार कर रही है, तो क्या भारतीय जनता पार्टी कई सीटों पर फंसती हुई दिखाई दे रही है?
ये बात आपने बिल्कुल सही कही कि जो इस बार अगर लोकसभा चुनाव देखे जाएं 2024 के, तो लोगों ने, जनता ने सबसे ज्यादा इन चुनावों में बहिष्कार किया है। लोग अपनी जो सरकार है वहां से नाराज हैं और कहीं ना कहीं वो ये चाह रहे हैं कि या तो सरकार में बदलाव हो जाए या फिर सरकार वो कार्य करे जो जनता चाहती है। अब बात करें फिरोजाबाद की, तो फिरोजाबाद में बीजेपी की मुश्किलें बढ़ रही हैं क्योंकि लोगों ने साफ तौर पर मतदान देने से इनकार कर दिया है, मना कर दिया है। उनका कहना है कि सरकार की ओर से कार्य नहीं की जा रहे हैं। उनका, उनका ये आरोप है कि लगातार वो मांग कर रहे थे कि उनके ग्रामीण क्षेत्रों में सड़कों का निर्माण किया जाए, पर ऐसा नहीं किया जा रहा है, जिसको लेकर उन्होंने बहिष्कार कर दिया है। जो अधिकारी हैं, बड़े अधिकारी हैं, वो गांव जाकर उन लोगों को समझाने का प्रयास कर रहे हैं। अब देखना होगा कि क्या वो मतदान करेंगे आकर या नहीं।
समाजवादी पार्टी लगातार ईवीएम का मुद्दा उठाती हुई नजर आ रही है। 2019 की बात करें या फिर 2022 के विधानसभा चुनाव की बात करें, उस दौरान जब अपर्णा यादव समाजवादी पार्टी का हिस्सा थी तब भी वो 2019 में ईवीएम का मुद्दा उठाती हुई नजर आई थी और 2022 के विधानसभा चुनाव से पहले भी कहीं ना कहीं अपर्णा यादव समाजवादी पार्टी की जीत का दावा करती हुई दिखाई दे रही थी। लेकिन जो 2022 के विधानसभा चुनाव में अपर्णा यादव ने खेल बिगाड़ा, समाजवादी पार्टी को छोड़कर भारतीय जनता पार्टी की तरफ रुख करती हुई नजर आई, अब ऐसे में भारतीय जनता पार्टी ने उन्हें लोकसभा टिकट नहीं दी है। ऐसे में क्या कोई बड़ा कदम उठाती हुई नजर आएंगी? एक बार फिर से जो ईवीएम का मुद्दा उठ रहा है, क्या उसमें अपर्णा यादव अपनी कोई भागीदारी देती हुई नजर आएंगी? दिनेश मेरे साथ मौजूद है। दिनेश, क्या लगता है कि अपर्णा यादव जो बार-बार कहती है कि ईवीएम में गड़बड़ी है तो किसी पार्टी द्वारा करवाया जा रहा है, भारतीय जनता पार्टी पर ही आरोप लगाते हैं, तमाम विपक्षी पार्टियां सिर्फ ये कहती हैं कि भारतीय जनता पार्टी हर उस सीट पर जीतना चाहती है जहां पर जीत उनकी सुनिश्चित नहीं हो पाती है, तो इसलिए ईवीएम का मुद्दा लाया जाता है और धांधलेबाजी की जाती है। और अपर्णा यादव भी इस मुद्दे को मुखरता के साथ उठाती हुई नजर आई थी, क्या इस बार वो समाजवादी पार्टी के हक में आती हुई दिखाई देंगे?
देखिए, यहाँ पर ईवीएम का मुद्दा है, ये काफ़ी लंबे समय से चर्चा का विषय बना हुआ है। हमने देखा है कि पहले चरण में, दूसरे चरण में औसतन कम मतदान हुआ है और उस मतदान का असर ये दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर कहीं ना कहीं लोगों में नाराज़गी है। दूसरी तरफ देखा जाए तो पहले चरण का जो मतदान संपन्न हुआ वो काफ़ी जो परसेंटेज था वो काफ़ी लो रहा और उसके बाद चुनाव आयोग ने जो अपने डेटा जारी किए उसमें कुछ फेरबदल देखने को मिला। अब सवाल ये खड़ा हो गया कि आखिरकार जब मतदान मतपेटियाँ जो है बंद हो चुकी है, ईवीएम बंद हो चुकी हैं, तो आखिरकार ये डेटा बढ़ कहाँ से रहा है? तो चुनाव आयोग ने कहा कि यहाँ पर कुछ मशीनें जो थी वो अपडेट होने में वक्त लगा रही थी और बफरिंग चल रही थी, जिसके कारण ये मतदान जो मत प्रतिशत है ये बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। तो इसी मुद्दे को यहाँ पर विपक्ष की तरफ से उठाया जा रहा है कि यहाँ पर ईवीएम के साथ छेड़खानी की जा रही है और जिस तरीके से हमने पाँच राज्यों के चुनाव हुए वहां पर देखा कि ईवीएम को लेकर लगातार सवाल खड़े होते नजर आए। वर्तमान में देखा जाए तो हर चरण के मतदान में अनेक बूथों पर यह खबर सामने आ रही है कि ईवीएम मशीन काम नहीं कर रही, खराब है, बदला जा रहा है, परिवर्तन किया जा रहा है, ठीक किया जा रहा है। आखिरकार चुनावी रिहर्सल जब चलती है तो नाज़मीन पूरे करीब छह महीने तक ये पूरा मामला चलता है और इसमें हर तरीके की तैयारियों को पुख्ता करने की कोशिशें की जाती हैं। लेकिन बड़े दुर्भाग्य की बात है कि जब मतदाता मतदान केंद्र पर पहुंचते हैं और उस दौरान ये खबरें सामने आती हैं कि ईवीएम प्रॉपर सही तरीके से काम नहीं कर रही है, ये कहीं ना कहीं सरकार की कार्यशैली और कानून या ये जो शासन प्रशासन है उसकी कार्यशैली पर सवाल खड़े करता है। अब आपने जो जिक्र किया है कि यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी का ईवीएम को लेकर के क्या स्टैंड रहता है, तो उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि ईवीएम में कोई गड़बड़ी नहीं है, क्योंकि सत्ता में काबिज है। जब विपक्ष में थे तो ईवीएम को मैनिपुलेट करने के आरोप लगाए जाते थे, लेकिन फिलहाल देखा जाए तो यहाँ विपक्ष जिस तरीके से सवाल उठा रहा है और ये कहा जा रहा है कि ईवीएम के साथ गड़बड़ी की जा रही है, ये कहीं ना कहीं जब चुनावी नतीजे आएंगे तो और ज़्यादा ये चीज़ें सामने आएंगी, क्योंकि पांच राज्यों के हाल ही में दो में, तेईस में माफ़ कीजिए, जिस तरीके से जो मतदान संपन्न हुए हैं वहां पर बैलेट पेपर के नतीजों को देखा जाए तो वहां पर विपक्ष को अधिक बढ़ोतरी मिली है, जबकि जब ईवीएम की काउंटिंग शुरू होती है तो वहां पर विपक्ष पिछड़ता हुआ नजर आता है और तमाम नेताओं के द्वारा ये आरोप लगाए जाते हैं।
देखिए, तमाम नेताओं द्वारा आरोप लगाया जाता है, सत्ता और विपक्ष की बात करें, सत्ता पक्ष और विपक्ष की, तो लड़ाई तो हमेशा से जारी रहती है। जहां सत्ता पक्ष मजबूती के साथ नजर आता है तो वहां ईवीएम गड़बड़ी नजर नहीं आती, लेकिन जहां विपक्ष मौजूद नजर आता है ईवीएम में गड़बड़ी जरूर नजर आती है। लेकिन ये मुद्दा छुपाया नहीं जा सकता है, मुद्दे को गायब नहीं किया जा सकता है, कहीं ना कहीं धांधलेबाजी तो जरूर होती है। लेकिन इस पूरे मुद्दे में जो तमाम मुद्दों को उठाया गया है, पूरे जो प्रोग्राम में मुद्दों को उठाया गया है, इस मुद्दों को लेकर आपकी क्या राय बनती है? ईवीएम का मुद्दा, बहिष्कार करने का मुद्दा और तमाम तरीके से जो राजनेता मुद्दा उठाते हुए नजर आ रहे हैं, क्या ऐसे में कोई एक्शन यहाँ पर चुनाव आयोग को लेना चाहिए? क्या लगता है आपको? कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। देखते रहें SPN9news। धन्यवाद।